हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है हम लोग एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करेंगे जो कि बेसिकली होने वाला है उत्तराखंड के HNBU यूनिवर्सिटी के एएनएम और जीएनएम कोर्स के एडमिशन के बारे में। ठीक है, तो अगर आप एएनएम या फिर जीएनएम कोर्स में जो है एडमिशन लेना चाहते हैं 2022-23 सेशन के लिए, तो उसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो रिलीज हो चुके हैं, रजिस्ट्रेशन जो है वो उसका स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग जो है वो उस, उस, उस कोर्स से रिलेटेड जो है एएनएम और जीएनएम उससे रिलेटेड हम लोग सारी इन्फॉर्मेशन जो यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि आपका एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, Syllabus क्या रहेगा, Eligibility क्या है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, कौन नहीं कर सकता है, एज लिमिट क्या है। ठीक है, तो ये सारी चीजें हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। बाकी अगर आप bsc nursing या फिर बीएससी पैरामेडिकल कोर्स में अप्लाई करना चाहते हैं तो वो वीडियोस भी देख सकते हैं। वो वीडियोस जो है आ, मैंने HNBU यूनिवर्सिटी, ठीक है, bsc nursing 2022 इस तरीके की प्लेलिस्ट है चैनल पर, उसमें जाके आप वो वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो है ये लिखा हुआ है उत्तराखंड प्री एएनएम एवं जीएनएम नर्सिंग प्रवेश परीक्षा 2022। ठीक है, और पहले Exam Date के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो रजिस्ट्रेशन की जो लास्ट डेट है वो सभी कोर्सेज के लिए, चाहे वो bsc nursing हो, पैरामेडिकल हो, एएनएम हो या फिर जीएनएम हो, उन सभी के लिए 30 जून 2022 दी गई है। ठीक है, और एडमिट कार्ड जो आपका 2 जुलाई 2022 को आएगा। इसकी जो Exam Date है जीएनएम की वो आपकी रहेगी 9 जुलाई को, और एएनएम की भी जो है वो 9 जुलाई को रहेगी। ठीक है, यहाँ Exam Date में थोड़ा कंफ्यूजन है क्योंकि यहाँ कुछ और दे रखा है, एग्जाम शेड्यूल में कुछ और दे रखा है, तो इसको क्लैरिफाई करके मैं आपको अपकमिंग वीडियो में बता दूंगा कि कौन सा एग्जाम किस डेट को और किस टाइमिंग पर होने वाला है। ठीक है, इसको भी छोड़ देते हैं। और उसके बाद जो है यहाँ पर जो है लिखा है ये तो ठीक है, यहाँ पर जो है, हाँ एक चीज यहाँ पर मैं बता दूं कि जो जीएनएम का कोर्स है उसमें मेल कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं, लेकिन जो एएनएम का कोर्स है उसमें मेल कैंडिडेट्स जो है वो एलिजिबल नहीं है। ठीक है, सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स के लिए एएनएम। तो जीएनएम जो है उसमें 20% जो सीट्स हैं वो मेल कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व रहेंगे। ठीक है, उसमें मतलब फीमेल कैंडिडेट्स एडमिशन नहीं ले सकती, बाकी जो 80% सीट्स हैं उसमें फीमेल कैंडिडेट्स एडमिशन ले सकते हैं। ओके, और इसके बाद जो है हम लोग एडमिशन सॉरी एप्लीकेशन फॉर्म की फीस के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर जनरल कैटेगरी और जो ओबीसी कैटेगरी है उनके जो एप्लीकेशन फॉर्म की फीस है वो पंद्रह सौ रुपये है, और बाकी जो ईडब्ल्यूएस, एससी और एसटी कैटेगरी है उन सभी कैटेगरीज के लिए एक हजार रुपये। ठीक है, और यहाँ पर उसके बाद जो है ये तो काउंसलिंग के बारे में यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, और आपका पेपर जो है वो ओएमआर शीट के ऊपर होगा, यानी कि ऑफलाइन मोड में कराया जाएगा, ऑनलाइन इसका एग्जाम नहीं होता है। ठीक है, अब इसकी Eligibility के बारे में हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं कि कौन कौन से कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं। ठीक है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है पहले तो ये कि आप इंडियन सिटीजन होने चाहिए, और उसके बाद जो है एज लिमिट यहाँ पर दी गई, तो मिनिमम एज जो आपकी 17 इयर्स होनी चाहिए एएनएम कोर्स के लिए, और मैक्सिमम 35। 17 इयर्स जो एज है वो आपकी 31 दिसंबर 2022 तक कंप्लीट हो जानी चाहिए। ठीक है, और उसके बाद जो है अधिकतम जो यानी कि मैक्सिमम एज लिमिट जो है वो 35 इयर्स है। ठीक है, उसके बाद जो है जीएनएम हेतु परीक्षार्थी की आयु दिनांक इकतीस बारह दो हज़ार बाईस को न्यूनतम सत्रह तो जीएनएम के लिए भी सेम केस है, ठीक है? तो मतलब जीएनएम के लिए भी मिनिमम सेवनटीन ईयर्स होनी चाहिए इकतीस बारह दो हज़ार बाईस तक, और जो मैक्सिमम एज है वो थर्टी फाइव है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं तो ये बताई दिया मैंने कि जीएनएम कोर्स में जो ट्वेंटी परसेंट सीट्स जो है वो मेल कैंडिडेट्स के लिए ठीक है? अब एक चीज मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि जो आपकी Eligibility है, यानी कि कौन कौन से कैंडिडेट जो है वो एलिजिबल हैं इसे इस कोर्स के लिए, ठीक है? तो यहाँ पर लिखा है उपरोक्त के अतिरिक्त प्रवेश परीक्षा में बैठने के लिए निम्न अर्हताएं होंगी, ठीक है? तो ये बेसिकली जो ये वाली एलिजिबिलिटीज है ये जो होंगी वो मान्य होंगी। तो उत्तराखंड राज्य के ऐसे स्थायी मूल निवासी अभ्यर्थी जिनके द्वारा हाई स्कूल एवं टेन प्लस टू अथवा समकक्ष दोनों परीक्षाएं उत्तराखंड राज्य में स्थित किसी मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थान से उत्तीर्ण की हो, ठीक है? तो अगर आपके पास उत्तराखंड का डोमिसाइल है, स्थायी प्रमाण पत्र है और आपने अपना क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ जो है वो उत्तराखंड के किसी भी संस्थान से की हो, ठीक है? तो यहाँ पर बेसिकली आप देख सकते हो कोई भी सब्जेक्ट के बारे में पर्टिकुलर स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स नहीं दिए हैं कि आपको साइंस स्ट्रीम का होना है, आर्ट्स का होना है या फिर कॉमर्स का होना है। आप किसी भी स्ट्रीम से हो तो आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो, ठीक है? दूसरी Eligibility क्या दी है, ऐसे अभ्यर्थी जो उत्तराखंड राज्य के स्थायी मूल निवासी नहीं है तथा जिनके द्वारा हाई स्कूल एवं टेन प्लस टू अथवा समकक्ष दोनों परीक्षाएं उत्तराखंड राज्य में स्थित किसी मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्था से उत्तीर्ण की हो, ठीक है? परीक्षा में बैठने हेतु अर्ह होंगे परंतु वे किसी आरक्षित सीट, सीट का दावा नहीं करेंगे, ठीक है? तो यहाँ पर एक चीज और दी गई है कि मान लो अगर आप उत्तराखंड के कैंडिडेट हो, मतलब उत्तराखंड का डोमिसाइल आपके पास नहीं है लेकिन आपने जो अपना क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ है वो उत्तराखंड से किया है, ठीक है? उत्तराखंड से आपने उस क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ जो है अपना कंप्लीट किया है और आपके पास उत्तराखंड का डोमिसाइल नहीं है, यानी कि आप उत्तराखंड के मूल निवासी नहीं हो, तो उस केस में भी आप एलिजिबल होगे, लेकिन आप जो है अपने आरक्षण का जो है वो बेनिफिट नहीं ले पाओगे, ठीक है? मान लो अगर आप ओबीसी कैटेगरी के हो, एससी कैटेगरी के हो, एससी कैटेगरी हो, किसी भी अदर कैटेगरी के हो जनरल के अलावा, तो आपको जो है उसका रिजर्वेशन का बेनिफिट उस केस में नहीं मिलेगा। फिर नेक्स्ट है अथवा उत्तराखंड राज्य के ऐसे स्थायी मूल निवासी अभ्यर्थी जिनके द्वारा हाई स्कूल एवं टेन प्लस टू अथवा समकक्ष परीक्षाओं में से कोई एक अथवा दोनों परीक्षाएं उत्तराखंड राज्य के बाहर स्थित मान्यता प्राप्त किसी प्राप्त किसी प्राप्त शिक्षण संस्थान से उत्तीर्ण की हो। यानी कि अगर आपके पास उत्तराखंड का डोमिसाइल है लेकिन आपने अपना क्लास टेंथ और ट्वेल्थ जो है वो किसी अदर स्टेट से किया है तब भी आप एलिजिबल हो, ठीक है? तो तीनों ही केसेस में आप एलिजिबल हो। और उसके बाद दोबारा से यहाँ पर वही चीज नोट में मेंशन की गई है कि अगर मान लो आपका क्लास ट्वेल्थ जो है वो अभी कंप्लीट हुआ है या होने वाला है, 2022 में उसका रिजल्ट आने वाला है, तब भी आप उस केस में ये एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हो, ठीक है? तो यहाँ लिखा है वे अभ्यर्थी जो वर्ष 2022 में बारहवीं इंटरमीडिएट की परीक्षा में सम्मिलित हुए हैं एवं जिनका परीक्षा परिणाम विश्वविद्यालय द्वारा नर्सिंग प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए पंजीकरण हेतु निर्धारित अंतिम तिथि तक घोषित नहीं हुआ, वे अभ्यर्थी भी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा 2022 में सम्मिलित हो सकते हैं, ठीक है? तो साफ साफ यहाँ पर लिखा हुआ है। अब यहाँ पर देख लेते हैं तो ये तो जो है इन्होंने मतलब एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की Eligibility दी थी। उसके बाद जो है यहाँ पर लिखा हुआ है एएनएम के लिए, ठीक है। हाँ, तो यहाँ यहाँ पर एएनएम के लिए जो है सब्जेक्ट्स मेंशन किए गए हैं, तो मैं बता देता हूँ क्या क्या सब्जेक्ट्स हैं। तो एएनएम पाठ्यक्रम हेतु न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता टेन प्लस टू की परीक्षा कला विषय, यानी कि अगर आप आर्ट्स स्ट्रीम से हो, जिसमें कि मैथ्स हो सकता है और भौतिकी, रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान, बायोटेक, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र, इतिहास, भूगोल, व्यावसायिक अध्ययन, लेखांकन, ठीक है, गृह विज्ञान अगर होम साइंस के हो आप, ठीक है, समाजशास्त्र हो गया, और मनोविज्ञान एवं दर्शन शास्त्र, हेल्थ केयर साइंस, केवल वोकेशनल स्ट्रीम है, ठीक है। तो ये आर्ट्स वालों के लिए हो गया। और बाकी आ, मतलब ये ये सब्जेक्ट्स अगर आपके पास टेन प्लस टू में है, इनमें से कोई भी सब्जेक्ट, तो आप एलिजिबल हो, ठीक है। तो मोस्टली ऑलमोस्ट जो है सारे ही सब्जेक्ट्स यहाँ पर कंप्लीट हो गए हैं, ठीक है। उसके बाद जो है एनआईओएस वाले कैंडिडेट जो है वो भी एलिजिबल होंगे। और जीएनएम हेतु देख लेते हैं, तो जीएनएम के लिए भी वही लिखा है कि टेन प्लस टू की परीक्षा कला विषय, ठीक है, या फिर गणित, बायोटेक्नोलॉजी, ये सारे जो है सब्जेक्ट्स लिखे हैं। तो जो, जो भी सब्जेक्ट्स आपके पास है उससे आप एक बार मैच कर लेना कि आपके पास इनमें से अगर कोई सब्जेक्ट है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। के साथ अंग्रेजी मुख्य अथवा वैकल्पिक विषय के रूप में अथवा हेल्थ केयर साइंस, ठीक है। तो इसके साथ इंग्लिश भी होना जरूरी है। अगर आप जीएनएम के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपके पास क्लास ट्वेल्थ में इंग्लिश कंपलसरी है, ठीक है। और उसके बाद लिखा है कि जीएनएम हेतु न्यूनतम चालीस प्रतिशत औसत अंकों के साथ टेन प्लस टू की परीक्षा विज्ञान विषय, भौतिकी, रसायन शास्त्र एवं जीव विज्ञान विषयों में के साथ अंग्रेजी विषय से उत्तीर्ण होना चाहिए, ठीक है। तो यानी कि टेन प्लस टू में जो है आपके पास मिनिमम फोर्टी परसेंट होना चाहिए अगर आप साइंस स्ट्रीम से अप्लाई कर रहे हो, और साथ में आपके पास इंग्लिश भी होना चाहिए। बाकी एनआईओएस वाले कैंडिडेट्स भी एलिजिबल है, और बाकी जो ऊपर लिखे थे जैसे कि इतिहास, भूगोल, ये सारे कैंडिडेट्स भी एलिजिबल है जिनके पास ये सब्जेक्ट्स हैं क्लास ट्वेल्थ में, ठीक है। और ये भी लिखा है कि राज्य नर्सिंग परिषद में एएनएम के रूप में पंजीकृत हो, ये दूसरे कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। उसके बाद जो है हम लोग ये देख लेते हैं कि इसका Exam Pattern वगैरह कैसा रहने वाला है और जो सब्जेक्ट्स हैं वो क्या क्या आपके पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है उत्तराखंड प्री एएनएम एवं जीएनएम नर्सिंग प्रवेश परीक्षा 2022 का कार्यक्रम, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर एएनएम की जो डेट दी गई है वो 9 जुलाई दी गई है और जीएनएम की भी डेट जो है वो 9 जुलाई दी गई है, लेकिन इसको मैं एक बार वेरीफाई कर लूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है आपका जो एएनएम का जो एग्जाम मतलब एग्जाम होगा उसमें आपके चार सेक्शंस होंगे टोटल। पहले आपका सामान्य भाषा हिंदी यानी कि जनरल हिंदी आएगी, उसके बाद आएगी आपकी प्रारंभिक गणित यानी कि एलिमेंट्री मैथमेटिक्स, उसके बाद फिर सामान्य विज्ञान जनरल साइंस आएगी, और उसके बाद सामान्य ज्ञान, ठीक है, यानी कि जनरल नॉलेज आएगी। तो चार सब्जेक्ट्स आपके रहने वाले हैं। पहला आपका जनरल हिंदी, फिर जनरल मैथमेटिक्स या फिर एलिमेंट्री मैथमेटिक्स, उसके बाद जनरल साइंस, और उसके बाद लास्ट में जो है आपका आएगा जीके। और जीके सबसे ज्यादा पोर्शन यहाँ पर कवर करें यानी कि फोर्टी परसेंट। बाकी सबके क्वेश्चन जो है ट्वेंटी ट्वेंटी है, यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट Syllabus उन तीनों सब्जेक्ट्स का आएगा। टोटल आपका सौ मार्क्स का पेपर होगा, सौ क्वेश्चन होंगे, ठीक है। उसी तरीके से जीएनएम का Syllabus क्या है, पहला जनरल हिंदी है जिसके दस क्वेश्चन होंगे, जनरल इंग्लिश के दस क्वेश्चन होंगे, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स के जो है बीस क्वेश्चन होंगे, जनरल साइंस के तीस क्वेश्चन होंगे और जनरल नॉलेज के जो है तीस क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कंप्लीट आपका ये सब लिखा हुआ है। और ये सारी चीजें हो गई। और आपके सौ टोटल क्वेश्चंस होने वाले हैं, एक क्वेश्चन जो है एक मार्क्स का यहाँ पर होगा, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। और मैं आपको नेगेटिव मार्किंग के बारे में बता देता हूँ, वैसे नहीं होगी। और प्रश्न पत्र लिखा है हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों ही भाषाओं में होगा, तो इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। ये देख सकते हो लिखा भी है, प्रत्येक सही उत्तर के एक अंक प्राप्त होंगे तथा गलत या फिर उत्तर नहीं देने पर या फिर कई विकल्पों का एक साथ चयन करने पर शून्य अंक प्राप्त होंगे, ठीक है। तो नेगेटिव मार्किंग नहीं है, भले ही आप मल्टीपल आंसर्स करके आओ, रॉन्ग आंसर करके आओ या फिर उसको छोड़ दो, ठीक है। और करेक्ट आंसर करने पे आपको जो है एक मार्क्स यहाँ पर मिलेगा। तो ये आपका जो है एग्जाम पेपर का पैटर्न हो गया। बाकी यहाँ पर एग्जाम सेंटर्स की लिस्ट दी गई है। देहरादून है, श्रीनगर गढ़वाल है, नई टिहरी है, गोपेश्वर है, हरिद्वार, हल्द्वानी, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा, उत्तरकाशी, ठीक है। तो ये सारे आपके एग्जाम सेंटर हो गए। बाकी एडमिट कार्ड वगैरह के बारे में लिखा है कि कब रिलीज होगा, तो उसके बारे में हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, ठीक है। तो Eligibility क्राइटेरिया वगैरह एक बार अच्छे से आप पढ़ लेना, वैसे मैंने बता ही दिया सभी कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं ऑलमोस्ट, ठीक है। आर्ट्स की हो आप या फिर साइंस के हो तो आप एलिजिबल हो यहाँ पर। बाकी सब्जेक्ट्स एक बार मैच कर लेना, ठीक है। तो ये कंप्लीट डिटेल्स थी आपकी एएनएम और जीएनएम कोर्स के बारे में। बाकी इससे रिलेटेड मैं वीडियोस बना दूंगा कि आपको इसके लिए प्रिपेयर कैसे करना है। प्रीवियस ईयर के पेपर भी मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा, ठीक है। तो वीडियो अगर हेल्पफुल लगी तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, ताकि इससे रिलेटेड जब भी कोई न्यू अपडेट आएगा उसके रिगार्डिंग मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा और उसका नोटिफिकेशन जो है आपको तुरंत मिल जाएगा। और अगर आपको कोई डाउट होता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे पर्सनली मैसेज कर सकते हो, उसका लिंक जो है वो मैंने कमेंट सेक्शन में ही पिन कर रखा है। Okay, so thank you and have a nice day.